दोस्तो इस वीडियो में हम रिपेर करने वाले हैं यूनिवर्सल कमपनी के इस होम थेटर स्पीकर सिस्टम को नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अशोक अटेक तो चलिए शुरू करते हैं चलिए एक बार इसको चला कर देख लेते हैं कि यह देखिए दोस्तों इसका मेन वूफर नहीं चल रहा है अब कि इसके अलावा हम इस पर सैटलेट स्पिकर लगा कर देख लेते हैं कि इसके लेफ्ट और राइट चैनल ठीक है या नहीं जी हाँ इसके लेफ्ट और राइट चैनल ठीक हैं दोनों में साउंड आ रहा है तो चलिए इसको खोल कर देखते हैं इसमें क्या प्रोब्लम है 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 अगर आगर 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 दोस्तों वूफर की देखिए Amplifier IC बुरी तरह से जल चुकी है इसमें जली हुई तो एक ही दिखाई दे रही है लेकिन वूफर स्पीकर के लिए इसमें दो IC लगी होती है और एक इतनी बुरी तरह से जल जाए तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि दूसरी खराब ना हो तो हमें दोनों IC ही बदलनी पड़ेंगी तो उसके लिए हमें IC के पिनों को डिसोल्ड करना होगा जिसके लिए हम सॉल्डरिंग वीक का यूज करेंगे कि दो आज करेंगे देखे इस तरह सोल्डरिंग वीक की मदद से सभी पिनों से हम सोल्डर रिमूव कर देंगे देखे अब ये सभी पिन बिलकुल ओपन हो गई है अब हम IC को दूसरी तरफ से असाने से खीच सकते हैं पेच दिख रहा तो खुलता पेच्छ है यहां जो काम कर दो दो खुलता पेच्छ आए तर भूसी काम पफ वकस आए तो जे कम रख़ाइ प्रूसी काम को सब्सक्राइब अजर आए झाल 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 कि या करना था भाई चलो पोज कर लो कि यहां ते दुवार्ज चाखते हैं कि इस तो नमबर दीख जाओ देखिए यह है इस आईसी का नमबर अरे यह वीडियो में तो साफ नहीं आ रहा है मैं आपको स्नैप लेके दिखाता हूँ डी बीस तीस ए तो इसके जगे हम टी डी ए बीस तीस ए नमबर के आईसी लगाएंगे झाल तो झाल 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 अब दोनों IC की पिनों को अच्छे से सोल्डर करेंगे, ध्यान रहे कोई भी पिन आपस में शोट ना हो अब चाहिए आधि अधिकश्यन के पास में लुक्तन क्लूस ती अधिसे का में अधिमन के लिगा है कि अधिकश्यन के ना है कि आ जो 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 आहला झाल नहीं जो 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 लेगा झाल में इपने महल कर्द घर जो झाल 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 यह देखिये दोस्तों अब इसके वूफर स्पिकर से आवाज आई अब हम इस पर कोई म्यूजिक प्ले करके देखते हैं दोस्तों दोस्तों अब ही मैंने पिछे का पैनल कसा नहीं है इसलिए इतनी ज़्यादा वाइब्रेशन हो रही है वैसे हमारा स्पीकर सिस्टम एक्दम सही हो गया है दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए हैलफुल रहेगी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकोन का दबाएए ताकि आने वाले वीडियो की आपको सबसे पहले मिल सके अच्छा दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए जै हिंद वंदे मात्रम